नमस्कार, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। अब मिशन यूपी को और धार देंगे किसान। 2 अक्टूबर से चंपारण से वाराणसी की पदयात्रा। हाथरस कांड का एक साल, बेटी की अस्थियाँ लिए अब भी न्याय के इंतजार में है दलित परिवार। haryana में सुप्रीम कोर्ट के स्टे के बाद भी रेलवे प्रशासन ने संजय नगर में शुरू की तोड़फोड़। AUKUS के बहाने अमेरिका चीन ही नहीं बल्कि दुनिया को डाल रहा है खतरे में। corona update में देश में 24 घंटों में 18,870 नए मामले, 378 मरीजों की मौत। अब देखते हैं खबरें और विस्तार से। 27 सितंबर के अभूतपूर्व भारत बंद ने साबित किया है कि देश आज एक बड़े राष्ट्रीय जन आंदोलन और राजनीतिक बदलाव के मुहाने पर खड़ा है। अब किसान नेता मिशन यूपी को धार देने में लगे हुए हैं। पश्चिम के गढ़ से आगे बढ़ते हुए वे अवध इलाके तथा बुंदेलखंड में बड़ी महापंचायत कर चुके हैं। gandhi जी के जन्मदिन यानी 2 अक्टूबर से kisan andolan की धरती चंपारण से वाराणसी के लिए पदयात्रा शुरू होने जा रही है, जिसमें आंदोलन के तमाम बड़े नेता भाग लेंगे। किसानों का मानना है कि पूर्वांचल की बागी धरती चंपारण के तमाम गांवों कस्बों से गुजरती हुई यह यात्रा मोदी योगी के खिलाफ, मोदी योगी के किसान विरोधी राज के खिलाफ किसानों के बड़े आंदोलन को अंजाम देगी। हमारी दूसरी खबर भी यूपी से। यूपी में जितने भी रेप के मामले हैं उन्हें फास्ट ट्रैक कोर्ट में 15 से 1 महीने के भीतर निपटाया जाएगा। यह वादा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 2 साल पहले किया था, लेकिन बहुचर्चित हाथरस कांड के बलात्कार पीड़ित युवती की मौत को आज 29 सितंबर को एक साल पूरा हो चुका है, मगर अभी तक उसका परिवार न्याय के लिए लड़ाई लड़ रहा है। यहाँ तक कि परिवार ने अपनी बेटी की अस्थियां अभी तक संभाल कर रखी हुई हैं। वह कहते हैं जब तक न्याय नहीं मिलेगा वे अस्थियों का विसर्जन नहीं करेंगे। न्याय मिलने में देरी भले हो रही है, लेकिन याद कीजिए यूपी सरकार की पुलिस ने लड़की का अंतिम संस्कार करने में कोई देर नहीं की थी और परिवार को शव सौंपने के बजाय आधी रात में ही आनंद फानंद में जला डाला था। हाथरस बलात्कार और हत्या मामले में न्याय की मांग को लेकर महिला संगठन आगे आए हैं और आज लखनऊ से लेकर दिल्ली तक कई कार्यक्रम हो रहे हैं। राज्य में विधानसभा चुनाव नजदीक है, सो जाहिर सी बात है कि ऐसे नाजुक मौके पर हाथरस कांड का पुनः तूल पकड़ना योगी सरकार के लिए एक कड़ी चुनौती पेश कर सकता है। आइए अब चलते हैं haryana की ओर। न्यू टाउन फरीदाबाद रेलवे स्टेशन के किनारे पर पिछले 50 वर्षों से भी ज़्यादा जिंदगी बिताने वाले असंगठित क्षेत्र के मजदूरों की बस्ती पर आज यानी बुधवार 29 सितंबर को सुबह रेलवे प्रशासन ने भारी पुलिस को लेकर 8 से ज़्यादा जेसीबी मशीनों के साथ धावा बोल दिया, जबकि यह मामला दीपक शर्मा बनाम भारत सरकार की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में हुई है। इस बस्ती को उजाड़ने से बचाने के लिए लड़ रहे मजदूर आवास समिति ने बताया कि आज बुधवार सुबह ही सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में संजय नगर बस्ती को स्टे दे दिया था। उसके बावजूद रेलवे प्रशासन ने एक न सुनी।
मजदूरों की ओर से सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए अधिवक्ताओं ने एक पत्र रेलवे प्रशासन फरीदाबाद एवं डीसीपी फरीदाबाद को भेजा, किंतु फरीदाबाद प्रशासन और रेलवे अथॉरिटी सुनने को राजी नहीं हुए। संजय नगर बस्ती के मजदूर परिवारों ने पुनर्वास की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन भी शुरू किया और रेलवे प्रशासन को केवल दोपहर तक की मोहलत मांगी, किंतु रेलवे प्रशासन ने पुलिस को मजदूरी पर चढ़ाई कर दी और फिर लगभग 300 ज़्यादा घरों को धराशायी कर दिया। इस इलाके के बारे में दीपक शर्मा ने बताया कि संजय नगर में असंगठित क्षेत्रों में काम करने वाले मजदूरों, जैसे घरेलू कामगार, निर्माण मजदूर, हॉकर्स, फैक्ट्री मजदूर, जिनके लगभग 500 से ज़्यादा परिवार पिछले 50 वर्षों से रह रहे हैं। लगभग 3000 की जनसंख्या वाले संजय नगर में 500 से पचहत्तर, पाँच सौ पचहत्तर से ज़्यादा गर्भवती एवं धात्री महिलाएँ हैं, जबकि दो आंगनवाड़ी केंद्र और एक सामुदायिक केंद्र भी बना हुआ है। अब बात करते हैं अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया गठबंधन यानी AUKUS की। पड़ताल दुनिया भर की की नए एपिसोड में वरिष्ठ पत्रकार bhasha singh ने AUKUS समझौते में छिपे परमाणु हथियारों की होड़ की आशंका के बारे में NewsClick के प्रधान संपादक प्रबीर पुरकायस्था से बात की। सुनते हैं बातचीत का एक हिस्सा।
यह क्वाड क्या है, इसकी जो बैठक हुई, इसका क्या महत्व है, क्योंकि यह बना था या सक्रिय हुआ था ये कह सकते हैं 2017 में। अमेरिका के जो इससे पहले के राष्ट्रपति थे डोनाल्ड ट्रंप, उनका ये काफ़ी प्रिय प्रोजेक्ट था। तो इस बैठक और क्वाड का क्या अर्थ है, किस तरह की जो बैठक है उसका नतीजा क्या निकला, हम कैसे देखें क्वाड की इस बैठक को?
देखिए, पहले तो एक क्वाड है क्या चीज़, ये जंतु है क्या, ये साफ नहीं है, क्योंकि मालाबार नेवल एक्सरसाइजेस होते हैं, जो नौसेनाएं जो उन मुल्कों के जो क्वाड में है उनकी एक्सरसाइज होती है, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया। अब हम कहते हैं कि मालाबार एक्सरसाइज से क्वाड का कोई मतलब नहीं है। अब क्वाड चार, यही चार देशों की बीच बीच पे मिलना होता है, क्या एक सामरिक पैक्ट के तरह है, एक सामरिक अंडरस्टैंडिंग है, मिलिट्री अलायंस के रूप में है या और कुछ है, इसका कोई साफ मानचित्र अभी तक पेश नहीं किया गया है। इस बीच में जो आपने कहा AUKUS आ गया, जो कि उसमें अमेरिका भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है, वो क्वाड में भी है, क्वाड में चार देश है, और तीसरा वहाँ पर ब्रिटेन, ब्रिटानिया है, यूके है वहाँ पर।
AUKUS से भारत बाहर हो गया,
बा हम नहीं है और AUKUS पे इंग्लैंड आ गया, ब्रिटानिया आ गया। तो ये तो ये जो चीज़ें हैं इस पे काफ़ी ओवरलैप्स कह सकते हैं। मालाबार एक्सरसाइज, क्वाड और इसके साथ साथ AUKUS पे काफ़ी ओवरलैप्स है, पर इनका अलग अलग पहलू क्या है ये किसी को साफ नहीं है। मुझे नहीं लगता क्वाड के जो नेताएं हैं उनको भी ये काफ़ी साफ, कोई कुछ साफ है। तो एक वक्त तो ये भी बात की जा रही थी नेटो तो भूत की बात है, भविष्य क्वाड की है, पर नेटो एक सामरिक समझौता था, एक मिलिट्री पैक्ट है और वो था यूरोप के लिए और ख़ास तौर से सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़। तो अब जो है चीन के ख़िलाफ़ अगर है तो नेटो का क्या महत्व है? नेटो एक दुनिया के रूप में एक सामरिक पैक्ट की तरफ उस तरफ बढ़ रहा था, तो हम हिंदुस्तान तो उस पर शामिल नहीं होना चाहते, भारतवर्ष ने नेटो ज्वाइन नहीं करेगा तो साफ है। तो इसके जगह पर चीन को रोकने के लिए अगर क्वाड की कल्पना की गई थी तो इसका सामरिक पैक्ट नहीं है तो है क्या? तो इस बार क्वाड की जो स्टेटमेंट्स हैं आप देखेंगे सब सॉफ्ट क्षेत्रों में कह सकते हैं। हम कुछ स्कॉलरशिप्स देंगे, हम कुछ वैक्सीन्स की बात करेंगे, हम चिप्स कैसे बनाना है इसकी चर्चा करेंगे, हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बातचीत करेंगे। तो ये सब इकोनॉमिक इश्यूज़ पे बातें करेंगे, पर इससे क्या निकलेगा, कैसे इसका रूप, रूपांतर होगा कि इसकी रूपरेखा जो कैसे आकी जाएगी, इसका कोई क्लैरिटी नहीं है।
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि पहले ऐसा लगता था कि इसके सामरिक हित हैं, क्वाड मतलब चार पहिए, मतलब चार खंबे हुए कि चार खंबे हैं, चार देशों के चार खंबे हुए। एशिया में इसकी बढ़ती हुई भूमिका के तौर पे भी देखा जा रहा था इसको। तो इस बार आप, आपका जो विश्लेषण है उससे लगता है कि इसका जो सामरिक महत्व था चीन के इर्द गिर्द वाला, वह कम दिखाई दिया मीटिंग के बाद जो बयान जारी हुआ।
मुझे लगता है कि मुझे कि समझ नहीं आ रहा है, ये तो अलग बात है, हो सकता मेरी समझ कम हो, पर क्या चार देशों के नेताओं को समझ में आ रहा है, ये मेरा मुख्य सवाल है।
और अंत में अब corona update. केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 29 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में आज दूसरे दिन भी कोरोना के बीस हज़ार से कम यानी कुल अट्ठारह हज़ार नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना में 24 घंटों में फिर से 378 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित लगभग अट्ठाईस हज़ार मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में नौ हज़ार छह सौ छियासी मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ सैंतीस लाख के करीब हो गई है, जिनमें से अब तक लगभग चार लाख पचास हज़ार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित करीब अंठानबे प्रतिशत मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक फीसदी से भी कम हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक करीब अट्ठासी करोड़ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से चौवन लाख से ज़्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में ही दी गई। यह था न्यूज़ क्लिक की डेली राउंडअप में आज के अपडेट्स। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं न्यूज़ क्लिक की वेबसाइट पर। साथ ही साथ हमारी हिंदी वेबसाइट है W W W dot Hindi dot NewsClick dot in. आप हमें फॉलो कीजिए फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर और सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। धन्यवाद।